सोची अगर आप भविश्य से देख पातें तो कैसा होता? Precognition यानि भविश्य का ग्यान एक ऐसी ही रहसेमल टॉपिक है क्या सच में कुछ लोग फ्यूचर इबेंट्स को पहले से देख सकते हैं? आज हम इस टॉपिक को एइस्प्लोर करेंगे तो वीडियो में अंतक बने रहें चार अपरील 1865 की बात है जब अमेरिका के प्रेसिडेंट अबरहाम लिंकन ने अपने दोस्त और बॉडिगार्ड वार्ड हिल लिमन से अपने एक सपने का जिक्र किया सपने मुनों ने देखा था कि वाइट हाउस में एक ताबूत रखा हुआ है और बहुत सारे लोग उसके आसपास खड़े होके रो रहे है जब उन्होंने सपने में किसी से पूछा कि ये किसकी बॉडि है तो जवाब मिला प्रेसिडेंट की मतलब उनके खुद की बॉडि थी ये सपना उन्हें बहुत बेचैन कर गया और सिर्फ 10 दिनों के बाद 14 अपरील 1865 को लिंकन को मार दिया गया और वहाँ उनकी बॉडि बाइट हाउस में रखी गई बिलकुल उनके सपने की तरह ये इंसिडेंट इतना चोकाने वाला था कि लोग इसे प्री कॉगनिशन का एक किलियर एकजामपल मानने लगे क्या ये सपना एक वार्निंग थी या सिर्फ एक कोइंसिडेंस ये सवाल आज भी लोगों को सोचने पे मजबूर करता है प्री कॉगनिशन का मतलब है पहले से ग्यान मतलब कुछ लोग ऐसे होते हैं जो भविस्चिक इवेंट्स को पहले से जान लेते हैं पर ये कैसे होता है क्या ये सच में पॉसिबल है ये एक ऐसी चीज है जो हमारे सोचने समझने की सीमाओं से बाहर है साइस में प्री कॉगनिशन को लेकर बहुट डिबेट है कुछ स्टडीस कहते हैं कि कुछ लोग फ्यूचर प्रेडिक्ट कर सकते हैं पर इसके सॉलिट प्रूफ अभी तक नहीं मिले हैं साइंटिस्ट जैसे निउरोलोजिस्ट और साइकोलोजिस्ट इस टॉपिक को श्टडी कर रहे हैं वो देख रहे हैं कि क्या ये हमारे अनकॉंसियस माइंड का काम है या कुछ और neuroscience के मुताबिक हमारा brain एक powerful prediction machine है हमारा दिमाग हर पल environment से signals लेता रहता है और इन signal को process करके future के बारे में predictions बनाता रहता है ताकि हम safe रह सके ये predictions conscious level पर ना होकर subconscious level पर होते है कुछ scientist का ये मानना है कि कुछ लोग इस subconscious prediction को ज़्यादा अच्छे से समझ लेते हैं जिसे हम pre-cognition कहते हैं psychology के field में studies ये suggest करती है कि देजावू एक प्रकार का pre-cognition हो सकता है जब हम किसी situation को पहले से experience कर चुके होते हैं या फिर हमारे brain ने similar situation को process किया होता है तब हमें देजावू का अनुभव होता है ये cognitive illusion हो सकता है जो pre-cognition जैसा लगता है अगर आपको देजावू पर detail में वीडियो चाहिए तो comment करके बताए मैं उस पर एक detail वीडियो बना दूँगा और अगर अभी तोग वीडियो देख रहे हो तो subscribe भी जरूर कर ले और फिलाल चलते हैं अपने topic पर pre-cognition पे parapsychologist मानते हैं कि ये एक तरह का sick sense हो सकता है ये telepathy और claro voice जैसे psychic ability के साथ आता है psychologist इसको study करते हैं और समझने की कोशिस करते हैं कि ये abilities कैसे काम करती है उनका मानना है कि कुछ लोगों के पास ऐसी spiritual ability होती है जो normal sensory perception के beyond होती है ये abilities quantum mechanics के principle के जरिये explain की जा सकती है जहां consciousness एक universal field के साथ interconnect होता है ये theory के मताबिक हमारी consciousness time और space के barrier को पार कर सकती है और future events को देख सकती है telepathy जो की thoughts और feeling को बीना किसी physical interaction के communicate करने की ability है ये precognition का एक हिस्सा बन सकती है clairvoyance यानी दूर की events या objects को बिना किसी physical medium के देखने की ability है ये भी इसी category में आती है precognition इन दोनो abilities के similar होती है पर इसमें focus future events पर होता है वहीं critics कहते हैं कि precognition सिर्फ cognitive biases या coincidence हो सकता है scientific community में भी इस बरवर सहमती नहीं है भरोसे मन सबूत के बिना precognition को एक established phenomena नहीं कहा जा सकता है कई scientific studies ने precognition को prove या disprove करने की कोसिस की है पर कुछ experiments छोटे effects दिखाते हैं जबकि कुछ तो बिल्कुल भी effects नहीं दिखाते हैं तो अंत में बस यहीं कह सकते हैं कि precognition एक रहस्यमई और fascinating topic है चाहे ये एक psychic ability हो या दिमाग का खेल इसकी mystery बरकरार है जैसे जैसे हम मानव चेतना और perception को explore करते हैं हमारे समझ और भी गहरी होती जाती है साइध हमारा भविस्य इतना predictable ना हो पर हमारी जिग्यासा और खोज कभी खतम नहीं होती भविस्य के राज को सुलजाने की ये कोसिस हमारे सोचने के तरीके को नई दिसा दे सकती है और हमें इस योनिवर्स के बारे में नए जवाब दे सकती है क्या पता एक दिन हम सच में समझ पाएं कि प्री कोगनिशन कैसे काम करती है और उस दिन तक हम इस रहसे में यातरा का आनन लेते रहेंगे तो गाइस इस वीडियो में इतना ही ऐसी और मज़िदार वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले